हेलो तो दोस्तो मधवानिय स्टडी सेंटर में आप लोग कर स्वागत है तो दोस्तो जिसका था इंतजार वो घरी आ गिया है तो देखते रहेगा वीडियो में अंत तक पूरे अभी सारा ची डिसकस करने वाले हैं कुछ दिन पहले एक पेपर कटिंग के माधियम से एक वीड जो आउट्सोर्चिंग से कमपनी के थुरू होने वाला है तो उससे रिलेटेड एक नोटिफिकेशन आया है जिसको अभी हम आप लोग को दिखाने वाले हैं और उसमें क्या-क्या दिया गया वो सारा ची हम बताएंगे तो अभी अगर आप लोग इस चैनल पर नए है तो को लाइक किजिए सब्सक्राइब किजिए दोस्तों के साथ वीडियो को सेर करना ना भूलिएगा उससे पहले आप जो है हमारे एक टेलिग्राम चैनल है जिससे आप लोग ज्वाइन हो करके रहिए ताकि वहां से आपको हर एक अपडेट मिलता रहेगा टेलिग्राम पे जा करके आपको सर्च मारना होगा मधवानी एस्टडी सेंटर मधवानी एस्टडी सेंटर के नाम से आपको मिल जाएगा वहां से आप लोग सबसे पहले जॉइन होकर करेए ताकि हर एक पीडिया फाइल नोटिफिकेशन या पेपर कटिंग कुछ भी आता है तो यहां पर अप्लोड किया जाता है यहां से डाउनलोड करके आप अधिक से अधिक अपडेट पा सकते हैं अधिक सदिक जानकारी ले सकते हैं तो बाढ़ते हम आज की वेकंसी की अफडेट की ओडर कि आज का जो अपडेट है वो सबसे पहले देख लिजिए कि योजना एबं विकास विभाग बैकेंसी 2024 यह एक सबसे पहले जान लिजिए कि यह आउट्सोर्चिंग बैकेंसी है यह एक आउट्सोर्चिंग बैकेंसी है जो कमपनी के थुरू होने वाला है तो सबसे पहले अभी इनका जो है टेंडर या वर्क ओडर जारी नहीं हुआ है जैसे ही अपडेट आएगा आप लोग के बीच हम वीडियो लेकर के आते रहेंगे हर एक अपडेट पाने के लिए इस चैनल से आप लोग जोएन होकर के रहें हर एक अपडेट आपको देंगे आउट्सोर्चिंग से जैई हो या जो भी बैकेंसी आता है इस चैनल के माध्यम से आपको हर एक अपडेट मिलता रहेगा तो बिहार में जेई, बिहार जेई है, यह भी बिहार का ही है, बिहार जेई का ही vacancy है, देखते रहे हैं, इसमें जो eligibility क्या diploma से अगर आप civil engineering से किये हुए हैं, तो आप इनके लिए eligible होंगे, इनका जो criteria है, notification में क्या-क्या दिया है, वो सारा ची अभी हम बताने वाले हैं, तो notification की और और उसमें क्या-क्या criteria, क्या condition है, तो यह हम देख लेंगे, vacancy आपको जो बताये थे कुछ दिन पहले, कि 350, 350 vacancy आपको इसमें देखने को मिल रहा है, total vacancy इसमें जो है, 350 है, तो 350 पे कब से यह start होगा, अभी थोड़ा समय लगेगा, बहल जल्द ही आपको देखने को यह vacancy मिलने वाला है, तो बढ़ते हैं, नोटिफिकेशन की और और देख लेते हैं, इसमें क्या-क्या अपडेट दिया गया है, तो सबसे पहले देख लिजेए, बिहार सरकार योजना एवं विकास भिवा का जो संकल्प लिया गया है, इस संकल्प में क्या-क्या दिया, य जान लिजे, तो पत्रंक जो है, देख लिजे, एक बारा दोहजार चोबिस, उसके बाद पत्ना दिनांक 18-9-2024 को रिलीज किया गया है, बिशाई में दिया गया, देख लिजे, बिशाई में बताया गया है, योजना एवं विकास भिवाग बिहार द्वारा संचालित कार् के समसमाई क्रियाविने प्रवेक्चक एवं अनुश्रन इत्यादी के निम्मित भिहार अस्थानिये छेत्र अवर अभियनता असैनिक संबर्ग में डिपलोमा समकच योगता प्राप तकनिक मानन बल्की कमी की द्रिष्टिगत रखते हुए, कारी हित में वर्तमान में कुल 350 तकनिक प्रवेक्चक की सेवा आउट्सोर्सिंग के माध्यम से कनिया अभियनता असैनिक के पदपर नियमित न्युक्ति होने तक प्राप्त किये जाने एवं उस पर होने वाले अनुमानित वार्षिक वय जो है कितना खर्च होना इसके बारे में विसे में दिया गया है, तो सबसे पहले जान लिजिए कि योजना एवं विकास विभाग में इनके तरब से जो विसे में बताया गया है कि 350 माना बल इनको तैनात करवाना है, तो वो 300 तब तक करेंगे जब तक इस पर कोई नियमित निक्ति ना आ जाए, तब तक इन पर आपकाम कर सकते हैं, तो इन इतना इस पे जो है, स्विक्रिति कर दिया गया, इसमें इतना खर्च आने वाला है, इसके बारे में बताया गया, अब आगे देख लिजिए, योजना एवं विकास विभाग के प्रसासनिक नियंतरा दिन, गठित अस्थानिये चेत्र वियंतरन संगटन द्वारा, मुखमं माननिय सदस विदायक अनुमंडल की अनुसंसा पर परती सदस परती बर्स चार सो करो रूपे अर्थात कुल, बारा सो बातर करो रूपे की योजना का कार कराया जाता है, तो इसमें देख लेते हैं कि मतलब टोटल चार सो करो रूपे अर्थात, बारा सो बातर करो रूपे की योजना का कार इसमें जो है, होता है, तो इसी हिसाब से जो है, इस पर मानबल को तेनात करवाना है। प्रयोजित योजना तथा सीमा चेत्र विकास काले करम एबं ल्व इजिलो के लिए विशेश केंद्रिय साहता योजना अंतगत विविन विकास काले का करियावे होता है। तो इसमें देख लिजे ग्री विवाग की योजना के तहत जो है बिहार में मंदिर या क्या बोलते हैं उसको चारदिवारी निर्मा योजना और कपरिस्तान का घेराव के लिए गेराबंदी पक्की घेराबंदी योजना का कार इसमें ही आ जाता है। उसके बाद पंचायती राज विभाग के पंचायत सरकार भवन एबम किर्सी विभाग के इकिसान भवन का निर्मान कराया जाता है। तो इस प्रकार के योजना के तहत जो है इसमें तीन हजार करोड से अधिक रासि का जो योजना का कारे करवाया जाता तो बहुत मोटा रख़म में कारे होता है तो विभाग में जाना अच्छी बात है जैई के पोश्ट पर विभाग अंतरगत विविन योजनाओं के के कुल 1298 अस्थाई पद्षिक्रिति है तो टोटल पद इसमें जो है 1298 पद्षिक्रिति है अध्धितन विभाग अस्तर पर भर्थी किये गए नियमित कनिया भयंता की संख्या सुन्य तो नियमित जो है बैकैंसि इसमें जो अभी तक नहीं हुआ है कार्यहित में जल संसाधन और ग्रामीन का रिए काड़ कारी विभा क से शेवा प्राप्त। 284 जीरानवे संदर कपारी कारी रध है। बाकि अभी सीट खाली है, सेस एक सो एक हजार छेपद रीक्त है, तो टोटल भी एक हजार छेपद इसमें रीक्त देखने को मिला, इस परकाराशनी के अभी अंतरन में, डिपलोमा समकच में प्राप माने में बलकि अत्यधी कमी होने के कारण, और फिर कंडिका एक से चार तक बहुत सारा पोष्ट है, और उम देख लेते हैं, पोष्ट नहीं, बहुत सारा इसमें कंडिशन दिया गया, कहां क्या काम होता है, नहीं होता है, तो और देख लेते हैं, छे नमबर में यदापी कनिया भी अन्ता के रिक्त पत्पन नियुक्ति है तू, अधी आचना समाने प्रसक्षन ब्याग ब्यार पत्ना माधियम से ब्यार तकनिक सेवा आयोग पत्ना को प्रेशित की गई है, परन्तु उक्त रिक्त की बिरुद नियमित नियुक्ति में बिलंब की संभावना, तो देख लिजे, बीटी सी के बारे में भी दिया गया, कि बीटी सी को भेजा ग प्रेस की कूल, तींसोपक्यास प्रवैक्षक की सेवा और सूर्सिंग के माधियम से प्राप्ट करवाने का राजमंतीपरशद का नियरने सुचीत है, तो तींसोपक्यास कनिय भियन्था का जो है, ये निदिया ओर राजमंतीपरशerson के लेना है, उसके बाद, आठ नमबर म निम्लिकित सर्थ बंदकों के आधार पर लिया जा सकता है, तो इसमें बताया जा रहा है कि पहले एजनसी का नियुक्त होगा, एजनसी की नियुक्त करने के बाद जो है, वो आपको मानबल तैनात करके देंगे, यह सारा चीज है, उसके बाद आप देख लिजे, आठ के ए मे लिए किसी भी सरकारी लाब, मुआबजा, नियमिती, करन, नियमित, नियुक्ति के आधी भार, आधी का दावा नहीं कर साथ पाएंगे, तो जिनका भी इसमें चयन होगा, वो दावा नहीं कर सकते हैं, कि हमको इस पोस्ट पर बने रहना है, या कोई आपको एक्स्ट्रा इ नहीं मिलेगा आपको, यह साथ इसमें बताया गया, तो यह सरा सर्थ और कंडिशन है, उसके बाद, इसमें जो कंपनी के साथ एक्रार नामा होगा, उस एक्रार नाम में से आप लोग को जो है, इसमें चयन किया जाएगा, दूसरा नंबर में पून्त आउट्सोर्चिं के आधार पर सेवा प्राप्त करनिये, तकनीकी प्रवेक्चक के मानब बलके रूप में सेवा लेने के, कि सर्थ और अब्दी सर्विस प्रोवाइडर एजन्सी के बीच होने वाली एक्रार नामे के दीन होगा, तो गौवर्मेंट और कंपनी के बीच में जो एक्रार नामा हो जाता है, काम करते समय, अगर आप लाप परवाही करते हैं, कोई अनुसासन हीन दिखाते हैं वहाँ पे, तो इसमें आपको जो हटा दिया जाएगा, बिना अनुमती, कोई सूचना दिये हुए आपका, कार समाप्त कर दिया जा सकता है, तो यह सब सरा इसमें टर्म एन कंड सर्थ दिया हुआ है, तो बहुत ही जल्द यह भैकैंसी आप लोग को देखने को मिलने वाला है, तो दिल थाम के रहिए, जैसे ही अपडेट आएगा, हम इस चैनल के माध्यम से आपको हर एक अपडेट देंगे, अधीक जानकारी के लिए आप डिस्पले पर जो नंबर सो तो आप वहां से आप जरूर जोएन होकर के रहिएगा, आगे बढ़ने से पहले जान लिजिए, अगर आप किसी भी एक्जाम का अगर आप तयारी करते हैं, तो वहां पर आपको मिसन GKGS का वसकता होता है, जो कि आपको हर एक एक्जाम में देखने को मिल रहा है, चाहे मिल जाएगा, वहां से डाउनलोड करके और आप जो है इस क्लास में जोएन हो सकते हैं, अगर आप कूपन कोड यूज करते हैं, SK1010, तो आपको 10% का डिसकाउंट मिल जाएगा, और यह डिसकाउंट आपको 999 से 900 पया सम्थिंग हो जाएगा, तो इसके लिए आप अगर आ जारी करते हैं, तो इस क्लास को जोईन कर सकते हैं, बढ़ते आगे और देख लेते हैं, इसमें जो तर्म एंड कंडिशन हो सारा ची हम बता दिये गया है, इसका एक नोटिफिकेशन आया था, उस नोटिफिकेशन के हिसाब से, तो यह कंपनी के द्वारा यह वैकेंसी किलि बीडियो को देखें, लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिए, यहां तक आज का जो है, यहां तक था, बागी मिलते हैं नेक्ष्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद,